Hello, दोस्तों, Welcome to our channel Medical Aigyan दोस्तों, आज हम बात करेंगे OBG का Ectopic Pregnancy ठीक है? हम बात करने जा रहे हैं Ectopic Pregnancy तो क्या होती है Ectopic Pregnancy तो देखो, मैं एक ओवर्वीव देता हूँ तो यह जो चीज है, यह है uterus ठीक है? यह uterus है और यह fallopian tube है तो देखते हैं क्या होती है और एक तोफिक प्रंसी इस प्रेंटे जा स्थिजन इंट्थ Ao T खांसित है एक टॉपिक तेस्टेशिन इंट एक तेस्टेशन इंप्लाइंटेड से की बताएं इसे नेच Vä.ч02 जेस्टेशन की प्रॉसेस होती है तब हम उस कंडिशन को क्या कहते हैं एक्टॉपिक प्रेग्नेंसी कहते हैं ठीक है नेस्ट इसमें लोकेशन टिपिकली इंक्लूड दा फैलोपियन ट्यूप, 96% ओवरी, सर्विक्स और हो सकता हैं नेक प्रेंटेक ट्यूब मेंहीं होंति है और ऑवरी पास होती है सर्विक्स पर सकती है यह फिर अप्डॉमिन अाब्डॉमिल अप्डॉमिन नेक्स्त वीकल में मॉस्ट प्रेंसी को सकती हैं नेक्स डीटल नि sua तो थार्ड ऑफ दे यूब सम्हार लोकेटेट इन दप्रॉप्जिमल पॉर्शन ऑफ दा एक्स्ट्राइट पार्ट ऑफ दा ट्यूब यानि इस थामिक तो देखो क्या होता है जायतर जो ट्यूबल प्रेगनेंसी जो ती है वो कहां होती है वो डिस्टल डिस्टल फैलविड ट्यूब होती है उसके थर पार्ट में होती है यानि अंहीं और कुछ नहां होती है तो कुछ प्रॉक्जीमल प्रोट्वर्शन हैLabोती है तूह-एया यहां नहीं देखने को मिलती है यक्टापिक प्रेगनसीज़ींकियोत थिक आना नेस्ट यहां बात करते हैं कि अब यह यह यूट्रस है तो मैं आपको पॉजिशन बताई यहां पर हो रही है और इस पार्ट में ठीक है देखो ओवरी के पास हो रही है ठीक है यहां पर इस थमस पर हो रही है और कहां पर ठीक है और आपको यह इंटर स्टाइन के पास हो गया है ठीक है जो जैस्टेशन पीरेड वह और यानी जो जो बेबी का डवलाप्मेंट के पास हो गया है तो यह सारी सब्सक्राइब करते हैं इसकी कारण होते हैं जिनकी वह सकती है तो फस्ट इसमें और सब्सक्राइब अपने में जहांने जहां पर उसको झाना होता है वहां पर नहीं जााह तो उसके लिए प्र document के खारण क्या होता है जो भी ओवम है, वो कहा नहीं जा पाता है अपनी जगह पर, यहांपर उसको development करना है, development होना है, वहांपर नहीं जा पाता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो first test में pelvic inflammatory disease, अगर किसी female को क्या हुआ है, pelvic inflammatory disease हुई है, यहनि उसका जो भी pelvic एक वाला पॉर्शन है वहाँ पर कोई इंफलामेशन वर हो गया सब बजाएना में सब्सक्राइब इनफलामेशन हो घाल हो गया है तब जतना उसको यह कंडिए को देखने कोρη सकती सब्सक्तकिका comments may partners अगर किसी फीमेल को पहले भी विक्या हन् Street अग्टॉपिक करने के लिए को पहले जो है बेवी नहीं करना था पहले प्रेग्नेंसी नहीं चाहती थी लेकिन बाद में और उसको प्रेग्नेंसी हुई लेकिन उसने क्या गणाई पहले सरजरी करा लिए फिर इससे क्या हुआ उसका बेबी जो है अबार्शन कर लिया उसने तो उस वज़े से क्या हुआ जब वो आगे जो भी कंडिशन जा आगे जो भी अगर प्रेवेंसी यह उसको करना चाहती है तब क्यों हो सकता है उस कंडिशन में एक्टोपिक प्रेवेंसी के होने के चांसे बहुत ज्यादा होते हैं नेस्ट इसमें डाइथल इस्टिल बैस्ट्रोल डी एस एक्सपोजर ठ होते हैं इसमें अधेंशन ऑफ दे ट्यूप यह फिर सलफ एंजाइटिस अगर क्या हुआ है देखो जो ट्यूब है यह उसमें एडिशन हो गया है ठीक है यह वह आपस में क्या होई है चिपक गई है तब क्या हो सकता है एक्टोपिक प्रेवेंसी होने के चांसे बहुत ज् है नेकर हो सकती है ठीक है नेस्ट इसमें और और ब्रेअ्टलप्मेंटल अनॉमेली अफड़ और यृत हो सकती है अगर छोपी मिलहत्पि पहुत ज्यादा बड़ी है ठीक है वुद्टी पीक रेजल्स इन ग्रोइंग एक्रोए परिक रेजल्स इन इन फ्लामेशन रप्टर है मरेज और पैरिटॉनाइटिस तो देहों क्या हो सकता है जब धी क्या है अगर अगर अगरे अगर एक्रोप रेंसी हुई है तब यूदिक वजह उच्पा ले इसके व्जह सकता है ठीक ह क्लीनिकल मैनिफेटेशन्स यानी ऐसे कौन-कौन से लक्षड होते है जो कि दिखाए दिते हैं एक्टॉपिक प्रगन्स की दोरां ठीक है तो देखो सकता है पेशेंट को एप्डॉमेनल और पैल्विक पैन्स हो सकता है तिपिकली यूनिलिटरल यानि जिस तरफ एक्टॉप बी हो सकता है एक इस युजली इस कैंटी और और मोस्ट कॉमन ठीक है तो तो बहुत ज्यादा क्या होगी तो क्या हो सकती है बहुत ज्यादा कम मात्रा में हो सकती है ठीक है कम मात्रा में हो सकते हैं, नेक्स तेस में एमेनोरिया 75% of the cases है ना, 75% cases में patient को एमेनोरिया देखने को मिलता है, ठीक है, नेक्स तेस में uterine enlargement हो सकता है, ठीक है, size is usually similar to what it would be in a normally implanted pregnancy, ठीक है, अब जो uterus का size है, वो उतना ही देखने को मिलता है, जितना की size जो है, normal pregnancy में मिलता है, ठीक है, जो कि अगर ectopic pregnancy भी है किसी patient को, किसी female को, तो उसमें size जो है, वो उतना देखने को मिलता है, जितना की normal pregnancy में होता है, ठीक है, abdominal tenderness और on palpation, जब हम क्या करते हैं, patient के abdomen पर palpate करते हैं, तो वहाँ पर tenderness देखने को मिलती है, patient को, ठीक है, next time बात करते हैं, six point के बारे में, तो देखो, radiating shoulder pain due to bleeding into the peritoneal cavity aggravating nerves, ठीक है, तो देखो, अब क्या होगा, इसमें है radiating shoulder pain, patient को shoulder pain देखने को मिल सकता है, यानि जो female है, उसको shoulder pain देखने को मिल सकता है, nerves के कारण, ठीक है, जब क्या होगा, abdomen में, sorry, peritoneal cavity में क्या और यह bleeding हो र पेशेंट के बारे में, पेशेंट को रहें, तो देखने को मिल सकता है, increased pulse and anxiety है, आप क्योंगा, patient की जो pulse है, और जो anxiety होगी, बढ़ जाएगी, increase हो जाएगी, ठीक है, next time, nausea, vomiting, faintness, vertigo, और sinko, patient को क्योंगा, nausea, vomiting हो सकती है, ठीक है, next time, faintness, यानि चक्रा आ सकता है, patient को, ठी सकते है, ठीक है, सिंको, patient को को सकता है, next time, pelvic examination में, reveal pelvic mass, posterior or lateral to the uterus, adrenational tenderness and cervical pain on movement of the cervix, ठीक है, तो देखो, क्या होगा, pelvic examination क्या कर सकता है, तो pelvic mass को दिखा सकता है, अगर हम क्या करता है, patient का pelvic examination कराते हैं, तो उसमें वो चीज़ दिखाई देती है, कहां पर जो है, pregnancy हुई है, ठ कहां दिख सकता है, posterior side में दिखता है, और lateral में भी दिख सकता है, adenazal tenderness patient को हो सकती है, next time, cervical pain देखने को मिल सकता है, patient को ठीक है, जब क्योंगा सर्विक्स अब वो मूव करेगी, ठीक है, इधर उधर मूव करती है, cervix, ठीक है, तो, क्योंगा उसको, cervical pain भी देखने को मिल सक सकता है, ठीक है, next time, note है ना, अब note में क्या है, pain may become severe if a tubal rupture occurs and clinical presentation will be that of shock, है ना, अब क्या हो सकता है, pain हो सकता है, patient को बहुत ज्यादा pain हो सकता है, जब क्या होगा, जो tubal rupture है, यानि क्या हुआ, जिस tube में जो baby है, ठीक है, यानि जो, sorry, fetus है, वो development कर रहा है, डबलफ हो रह जाती है, तब क्यों, severe pain देखने को मिल सकता है, ठीक है, clinical presentation will be that of shock, है ना, और इस condition के बाद क्यों सकता है, shock के shock भी patient को हो सकता है, ठीक है, shock की condition पेशेंट जा सकता है, next time बात करेंगे, पेशेंट के बारे में, यानि कि जो patient है, उसमें हम कैसे check करेंगे, उसको क्या है, ectopic pregnancy ह हुई है, ठीक है, तो serial quantitative levels of the beta sub unit of human chorionic gonadotropin, यानि बीटा, hcg, can be used in combination with the ultrasound in most cases, ठीक है, जातर केसे में हम क्या करते है, जो patient है, उसमें हम क्या करते है, जो पेशेंट है, उसमें हम क्या करते है, serial quantitative level को check करते है, किसके जो बीटा, बीटा, hcg है, ठीक है, बीटा, hcg है, उस करते हैं पता लगा सकते हैं कि जो भी प्रेगेंसी कहां पर किस साइड में हुई है ठीक है नेस्ट इसमें कल्ड़ कल्डो सेंटेशिस हम कर सकते हैं ब्लड़ी एस्पारेट फ्रॉम्दा कल्डु सेख ठीक है कल्ड़े सेख ऑफ डगलस इन दा पोस्टेरियर फॉनिक्स ऑफ इंड्त इंट्रबयों अगर cell को प्लेंट्ट इस यूट्रंडीनस में उसके बीच में ऐक सट्रॉक्टिल होती है वहार से उसके करते हैं और निकालते हैं वनप्र घर कर करने के बाद वहां अगर उसमें ब्लड की मात्रा पाई जाती है तब हम यह पता लगा सकते हैं कि जो पेशेंट है उसको ट्यूबल रख्चर हुआ है ठीक है घर मत्लब होता है कि तुछ पेशेंट हैं कि कर देखाई दे रही है उसको हम ओपर करके देख सकते हैं ठीक है कि जो भी etopic pregnancy किस साइड पर हुई है या फिर किस तरह से हुई है अगर वोल सकते हैं जो नेल अनदी के है उसको हम तो सिंगल दोस जब हम देते हैं तब जो है मैं तो सिंगल डोस देते हैं 50 mg आइंड देते हैं गोल ऑफ ट्रीटमेंट इस टू रिमूब एक्टापिक प्रेग्नेंसी एंड प्रिजर्व रेप्रोडुक्टिव फंक्शन्स देखो हमें मैंनेज्मेंट का गोल क्या होगा ठीक कि आजे ऑमें है यह आगे ब्रेग्नेंट न की साथ ही उसको भी आगे-अगे नियानने और मीट क्राइटर्या फॉर मेतो् ट्रेक्सब्स एफ अगर क्या होता है पेशेंट जो ए पेशेंट जोह अगर मैतोट्रेग्स एथ हे तो लेने में है अपर है चुर्ण्य सकते हैं सब्सक्रेंब ईपैंड अपियूब इन वाइच्टिर Хट्ट करता है है कि जो भी यूबल है वो उसमें कितना इंवार्मेंट हुआ है ठीक है या फिर तो नहीं हुआ है ठीक है और या फिर रप्चर तो नहीं हुआ है ठीक है उस पर क्या होता है जो सर्जिकल प्रोसेजर वो डिपेंड करता है अगर हम क्या करते हैं जो भी फिटास है उसको निकाल देंगे ठीक है और जो भी आगे उसको प्रेगन क्या हो नहीं चाहति है तो यह क्या हो गया ठीक है या फिट हम सब्सक्राफ सकते हैं जो सर्जुरी का मतलब मतलब होता है जो हम दोप करेंने कायाँ निकाल देते हैं ऐस इसे कंडिशन में के पूरीend को को नीकाल देते है उन फीमेयल सो की आगेधा आगे लिए प्रनप्री ons में या Magic नहीं होती ते Europass optimum नहीं होती है अगर जरूरी है तब में क्या करना हैателя साफ कोर है मोर्भी च्रlic jam अगर जो मैं सकते है पेशेंट को यानि जो बूमेन है उसको आरच आई जी था कर सकते हैं ठीक है नेक्स नो इंट बात करते हैं इसके बात करते है इसके नर्सिंग डाइगनोसिस के बारे में नर्सिंग डाइगनोसिस क्या होगा तो देखो रिस्क पर डिफिशेंट फ्लूट वॉल्यूम रिलेटिट टू ब्लड लॉस फ्रॉम रॉप्चर ट्यूब देखो क्या होगा रिस्क हो सकता है किसका डिफिशेंट फ् भूब लोबी बॉडी में कम हो सकता है और यह सारे चीज़ आ क्यों होई होगी एन ब्लॉड लॉस क्यों होगा क्यों कि जो भी ट्यूब है वह उसमें रप्चर हुआ ठीक है तो हम यह करना है रिस्क फॉर दिफिशेंट फूर्ट वॉल्यूम ठीक है किसका रिस्क हो सकता है किसे रिएटिड है ब्लेट लॉस फ्रॉम रचर्ट त्यूब रचर्ट ट्यूब जो है उससे ब्लड लॉस हुआ है तिक एक्टॉपिक प्रिशन है और रप्चर एंट ब्लीडिंग इंटु दा परिटोनिल केमिटी तो देखो एक्टॉट पेइन हो सकता है पेशन्ट को क्या तो when you say related to ectopic pregnancy क्योंकि patient को क्या है एक्टापिक प्रेगन सी है या फिर रुप्चर हुआ है उस में या फिर ब्लीडिंग हो रही है पाल वह चाब परिटी में तो उस कंडिशन में क्या हो सकता है क्यूव खिक्यों पेचेट और को सकता है इंति सिपैटरी ग्रीव वेविंग प्रेटेट लॉस आकश एक्यू शोस टवप क्या हुआ है उसने उसमेंगर सब्सक्टार्य को सकता है कि प्ली को सकता है इस चिज though भी दुख हो सकता है कि उसने अपने जो बेबी को बॉन करने की जो कैफिसेटी है उसको भी एंड कर चुकी है उसमें भी एफेक्ट हुई है वह भी ठीक है तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सक स्मार्ट टीवी को भी लगवाया है इससे मैं आपको क्वालिटी कंटेंट दे सकूँ और मैं वीडियो के क्वालिटी सुधारने की कोशिश कर रहा हूं धीरे धीरे ठीक है आप जितना ज्यादा मुझे मुझे मौटिवेशन मिलेगा जितने आप वीडियो पर व्यूज आ झालिटी आप जितना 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 जितन